हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके ही चैनल Dream11Doctor में एक बार फिर से। जो मैच हम इस वीडियो में कवर करने जा रहे हैं वो होने वाला है IPL के कुछ जो लास्ट मैचेस बचे हुए हैं उनमें से बैंगलोर वर्सेस SRH के बीच जो एलिमिनेटर मैच होने वाला है। जो टीम हारेगी वो सीधा बाहर हो जाएगी। तो इंपॉर्टेंट वीडियो है इसलिए मैं कवर कर रहा था, इसलिए सारे वीडियो को स्किप मत करना और सारे पॉइंट को एक बार अच्छे से देखना, कौन से प्लेयर कौन सा क्या कर सकता है और क्या चेंजेस एक्सपेक्टेड है। उससे पहले अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए आए हो तो आपको हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना बहुत ज़रूरी है, जिसका नाम है Dream11Doctor। आपको स्क्रीन पे नाम लिखा हुआ दिखाई दे रहा होगा, सेम नेम से हमारा टेलीग्राम चैनल अवेलेबल है। पर आपको हमारे टेलीग्राम की जो रियल और ओरिजिनल चैनल है उससे कैसे जुड़ना, आपको करना क्या, वीडियो के नीचे जहां कमेंट करते हो वहां आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। सबसे ऊपर ब्लू कलर का होगा। जैसे ही आप हमारे टेलीग्राम चैनल के लिंक पर क्लिक करोगे टेलीग्राम चैनल ओपन हो जाएगा। Then Telegram channel को ज्वाइन कर लेना, Grand league में rank 1 की फोटो लगी होगी। तो वही हमारा टेलीग्राम चैनल, फटाफट जाके ज्वाइन करना। फाइनल अपडेटेड टीम, सारी इंपॉर्टेंट न्यूज़, जो भी चेंजेस होंगे लाइनअप के बाद आपको अपडेटेड टीम वही मिलने वाली है। और सबसे बड़ी बात यह है कि आपको ध्यान रखना है कि आपको कोई लिंक के जरिए ही जुड़ना है जो आपको कमेंट में मिलेगा, नहीं तो किसी गलत या फेक चैनल के साथ जुड़ सकते हो आप, क्योंकि टेलीग्राम पे Dream11Doctor के नाम से बहुत सारे फेक चैनल अवेलेबल है। तो आपको ध्यान रखना है, लिंक के थ्रू ही जाना है जो आपको कमेंट में मिल जाएगा। तो करते हैं स्टार्ट। तो बात करते हैं कुछ स्टैट्स से लेके, मतलब बात करते हैं यहाँ पे कि एलिमिनेटर मैच है, कौन सी टीम जीत सकती है और कौन सा क्या रहने वाला है। तो अब आते से बात करते हैं सारी। तो बात करें आते हैं यहाँ पे वेन्यू क्या होने वाला है। वेन्यू दुबई रहने वाला है। अब दुबई में क्या एक्सपेक्टेड है, नाइट मैच है, नाइट में क्या रहेगा, ड्यू फैक्टर। अब ड्यू फैक्टर का मतलब क्या होता है? ड्यू फैक्टर का मतलब ये होता है कि जैसे जैसे रात होती है वैसे वैसे ओस आने चालू होती है। जैसे जैसे ओस आने चालू आना चालू होगी वैसे वैसे बॉल पे फिर पानी जमा होगा, जिसके कारण बॉल फील्डर्स को फील्डिंग करनी मुश्किल होती है। और दूसरी बात यह है कि जो स्पिनर्स होते हैं या फास्ट बॉलर्स होते हैं उनके लिए अच्छी ग्रिप बन नहीं पाती बॉल पे, जिसके कारण वो अपनी प्रॉपर बॉल डाल नहीं पाते, जिसके कारण बॉल स्केट होती है और बल्ले पे अच्छी आती है। तो 100% और 99% आपको चांस देखने को यही मिलने वाला है कि जो टीम टॉस जीतेगी वो डेफिनेटली पहले बॉलिंग करेगी, ताकि पहले बॉलिंग करके बाद में बैटिंग करे कि बाद में ओस की प्रॉब्लम को फेस ना करना पड़े। तो I think कई कईयों को ये पता नहीं होता कि ड्यू फैक्टर होता क्या, तो ये बात आपको क्लियर होगी होगी। और दूसरी बात करते हैं यहाँ पे कि SRH वर्सेस इनके बीच अभी तक 17 मैच हुए IPL में, जैसे 9 बार सनराइजर्स जीते, एक बार RCB और एक बार टाई। अब बात करते हैं कि जो की फैक्टर आपको देखने को मिलेगा इस मैच में कि किन दो प्लेयर के बीच में एक बड़ी बैटल हो सकती है, वो है यहाँ पे विराट कोहली और यहाँ पे है आ, संदीप शर्मा। संदीप शर्मा ने अभी तक विराट कोहली को 12 इनिंग्स में IPL में बॉलिंग करी है, जिसमें से 68 रन मारे और 7 बार आउट किया, जो एक बहुत बड़ा अब बोल सकते हैं कि संदीप शर्मा का बहुत बड़ा बनी प्लेयर है विराट कोहली, जिसको हमेशा से आउट करता है। और संदीप शर्मा के खिलाफ विराट कोहली थोड़ा अच्छे से खेल नहीं पाता और विकेट दे जाता। तो यहाँ पे एक थोड़ा रहने वाला है। और यहाँ पे विराट कोहली अपने उतने अच्छे टच में भी नहीं है पूरे टूर्नामेंट में, तो यह बात मैं आगे डिस्कस करेंगे। बाकी बात करें कि ये है एलिमिनेटर मैच, जो नॉकआउट मैचेस होते हैं उनमें थोड़ी आरसीबी की टीम ढीली पड़ जाती है, जिसके कारण मुझे लगता है कि भले ही आरसीबी की टीम थोड़ी स्ट्रांग है बट फिर भी SRH की टीम मुझे लगता है कि जीत सकती है, क्योंकि नॉकआउट मैचेस में आपके पास जो माइंडसेट होता है, अगर आपका माइंडसेट अच्छा है तो आप अच्छा कर सकते हो, जो कि मुझे लगता है कि SRH के पास ज़्यादा बेटर है, उनके पास काफ़ी अच्छे प्लेयर है। और ख़ासकर से एक बात नोट करना कि 2016 में इनका फाइनल हुआ था SRH versus RCB का, जिसमें SRH ने वॉर्न किया था, 208 मारे थे सनराइजर्स ने और 200 पे ऑल आउट हो गई थी आरसीबी, तो 8 रन से हार गई थी आरसीबी फाइनल 2016 में। उस मैच में जो उनके विन, वो फाइवर आए थे, कहते हीरो, वो वार्नर थे और था बेन कटिंग। बेन कटिंग ने 2 विकेट और लास्ट में आके 30 के आसपास रन मारे थे और वार्नर ने सत्तर, सिक्सटी नाइन के आसपास रन मारे थे। तो एक चीज़ नोट करोगे कि जब भी कोई बड़ा मैच होता है, एक लीग स्टेज का मैच होता है, कि ऑस्ट्रेलिया का प्लेयर कोई ना कोई अच्छा परफॉर्म जरूर करता है। तो मुझे एक्सपेक्टेड है कि वार्नर अच्छा कर सकता है। सेम मुझे लगता है कि आरसीबी को कि वैसे जोशुआ फिलिप तो यहाँ पर एक्सपीरियंस के बेस पे मुझे लगता है कि एरोन फिंच को लाना चाहिए, क्योंकि एरोन फिंच ऐसा प्लेयर है जिसे टी ट्वेंटी इंटरनेशनल लेवल पे 2 बार 150 से ऊपर स्कोर किया गया। तो ये छोटे छोटे फैक्टर्स है आपके साथ शेयर करने थे। और बाकी बात करें प्लेइंग 11 क्या रखते हैं यहाँ पे डेविड वॉर्नर। अब बाकी मेरे को अगर मेरे से कोई स्टैट्स छूट जाएगा, कोई बात बतानी छूट जाएगी तो मैं आपको टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा या वीडियो के कमेंट वगैरह में, या फिर आप करते हैं यहाँ पे टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा। यहाँ पे बात करें डेविड वार्नर आपको ओपन करते दिखेगा, काफ़ी अच्छे टच में, last match one by side win करके आ रहा है। जब से वृद्धिमान शाह इसके साथ ओपन कर रहा है वार्नर के साथ, इनकी पार्टनरशिप अच्छी चल रही है और खासकर से वृद्धिमान शाह ने काफ़ी इंप्रेस करा है स्टार्टिंग ओपनिंग आते हुए, तो यहाँ पे बहुत इंप्रेस करा। तो यहाँ पे डेफिनेटली ये पेयर आपको डेफिनेटली 100% देखने को मिलेगा, वार्नर और वृद्धिमान शाह का। तो यहाँ पे कोई चेंज होने वाला, दोनों ही काफ़ी अच्छे टच में और फॉर्म में भी है। और बाकी मनीष पांडे की जो हमेशा से एक गोल्डन टच प्लेयर है, और आपको एक मनीष पांडे का एक रिकॉर्ड बताता हूँ। दो हज़ार एक बार जब के के आर फाइनल जीती तो मैं सन याद नहीं आ रहा, 2014 के आसपास I think, तब मनीष पांडे ने 94 रन की इनिंग खेली थी फाइनल में। तो मनीष पांडे भी एक बड़े मैच का प्लेयर है, तो एक अच्छा आपके पास ऑप्शन है कि एक ऑजीज अच्छा है और यहाँ पे इनके पास ये है ऊपर से कैप मतलब कूल प्लेयर जैसे केन विलियमसन जो पूरे वर्ल्ड कप आपने देखा होगा 2019 में अपनी टीम को अपने शोल्डर्स पे ढोके लाया था, इसने हर मैच में ऑलमोस्ट काफ़ी अच्छी इनिंग खेली थी। तो तीन ऐसे प्लेयर हैं जो बड़े मैचेस पे चलने की कैपेबिलिटी रखते हैं। तो यहाँ पे इसलिए मैं इस बेस पर बोल रहा हूँ कि यहाँ पे सनराइज की टीम थोड़ी पलड़ा भारी पड़ सकता है। बाकी बात करें यहाँ पे आता है प्रियम गर्ग या फिर विजय शंकर को शायद मौका मिल सकता है टीम अगर एक ऑलराउंडर के साथ जाना चाहे तो ये चांस बनता है। बाकी विजय शंकर का मुझे शायद लास्ट में जो क्यों नहीं खिलाया मुझे थोड़ा देख चेक करके बता दूंगा आपको टेलीग्राम पे, कुछ इंजरी वगैरह का कंसर्न होगा तो डेफिनेटली बाहर हो सकता है। बाकी यहाँ पे प्रियम गर्ग खेलेगा मिलेगा जिसने एक टूर्नामेंट अभी तक एक फिफ्टी प्लस स्कोर कर चुका है। बाकी बात और अंडर 19 का कैप्टन भी था इंडिया का इस ईयर। बाकी यहाँ पे वगैरह जेसन होल्डर अपने 4 ओवर पूरे करेगा और ला, लास्ट मैच में आपने देखा भी होगा, लास्ट टू लास्ट मैच में बैटिंग जिन्हें बैटिंग से भी 3 छक्के मारे थे लास्ट में आके। तो एक ऑलराउंडर आपको मिल रहा है जेसन होल्डर को, जिसने मिस जिसको आपको मिस नहीं करना। इसका जो सीपीएल का टूर्नामेंट गया था वो बहुत ज़्यादा बढ़िया गया था। अभी बारबेडोस ट्राइडेंट का I think captain था और इसने हर मैच में बहुत अच्छी परफॉर्मेंस दी थी और वो फॉर्म अभी तक इसी कंटिन्यू। बाकी अब्दुल समद और विजय शंकर में से कोई एक खेल सकता है अगर शंकर फिट वगैरह होता है।
बाकी अब्दुल समद मुझे लगता है कि मिल सकता है चांस कि लास्ट मैच की टीम में आते विनिंग कॉम्बिनेशन के साथ टीम जाना चाहेगी। और जो एक्सपेक्टेड स्कोर इस पिच पर आएगा, मैं ये नहीं बोल सकता कि क्या कि कम हो सकता है, ज़्यादा हो सकता है, क्योंकि प्रेशर वाला गेम है। अगर फर्स्ट टीम बड़ा स्कोर कर सकते है, बड़ा भी कर सकती है। बाकी सेकंड टीम में हमेशा से एक जो सेकंड टीम बैटिंग करेगी उसके माइंड में एक हमेशा से एक प्रेशर ज़रूर होगा टारगेट को चेस करना है। खासकर से आरसीबी शायद मुझे लगता है कि चेस चेस करेगी तो थोड़ा डिफ़िकल्टी में आ सकते हैं। बाकी एसआरएच भी ठीक है, एसआरएच का अगर टॉप ऑर्डर अच्छा खेलता है डेफिनेटली कर सकते हैं। तो आप इस मैच में ये नहीं बोल सकते 170 160 के आसपास आप लगा सकते हो, एवरेज स्कोर रहने वाला है। बाकी यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे स्पिनर्स और फास्ट बॉलर की बात करें तो दोनों को ही ऑलमोस्ट सपोर्ट अच्छा खासा मिल रहा है पीछे से, तो ऐसा आप किसी को कंसिडर नहीं कर सकते कि इसको ज़्यादा सपोर्ट मिल रहा है। तो दोनों ही अच्छे खासे इनके पास कॉम्बिनेशन अवेलेबल है, खासकर से राशिद खान जो पूरे चार ओवर डालेगा और विराट कोहली और एबी डिविलियर्स को बहुत परेशान करता है। और आई थिंक एक दो बार इसने एक मैच में दोनों का आउट भी करा हुआ है। तो यहाँ पे राशिद खान का लास्ट मैं लास्ट टू लास्ट मैच इसका चार ओवर में सात रन दिए थे इसने और तीन विकेट लेके गया था, तो बहुत इकोनॉमिकल स्पेल डाला था, प्लस इतनी अच्छी बॉलिंग करी। चार ओवर करेगा प्लस बैटिंग का चांस मिले तो बैटिंग भी अच्छी खासी कर लेता है। शादाब नदीम एक स्पिनर है, अच्छा ऑप्शन है, बट स्मॉल लीग के लिए मैं ट्राई नहीं करूँगा, Grand league में आप ट्राई कर सकते हो क्योंकि पूरे अपने चार ओवर डालते हुए दिख जाएगा और एक आधा विकेट आप एक्सपेक्ट कर सकते हो क्योंकि स्पिनर है, हवा में लटकाएगा और लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है, तो यहाँ पे थोड़ी दिक्कत देता है। बाकी बात करें यहाँ पे संदीप शर्मा बहुत बढ़िया खेल रहा है, जैसे कि मैंने इसका बताया विराट कोहली अगेंस्ट इसका रिकॉर्ड बहुत ज़्यादा बढ़िया है। बाकी संदीप शर्मा भी अपने बहुत अच्छी फॉर्म में चल रहा है अभी रिसेंट में, तो अब डेफिनेटली आप संदीप शर्मा को टीम में ले सकते हो और, और आई थिंक लेना भी चाहिए क्योंकि लास्ट दो तीन मैचेस से काफ़ी अच्छी बॉलिंग कर भी रहा है। बाकी बात करें आता है टी नटराजन के बारे में, तो टी नटराजन मेरे ख्याल से आपको एक इंडिया को बोल रहे हैं कि एक यॉर्कर किंग मिल गया कि जो बहुत ज़्यादा यॉर्कर डालता है, चौबीस बॉल डालता है, इसमें से पंद्रह बॉल यॉर्कर डालता है, तो ऑलमोस्ट मतलब यॉर्कर किंग कहा जा रहा है इसे, क्योंकि मेजोरिटी ऑफ बॉल ये यॉर्कर डालता है और काफ़ी अच्छा बॉलर है टी नटराजन। आ, मेरा मानना है कि अगर मेरे को अगर एक पिक करने का मौका मिले संदीप शर्मा और नटराजन का, तो मुझे थोड़ा बेटर लगता है नटराजन। बाकी संदीप शर्मा के पास बहुत एक्सपीरियंस है, आज से IPL नहीं खेला, बहुत लंबे टाइम से IPL खेल रहा है और ख़ास कर से विराट कोहली इसका बनी है। बाकी बात करें तो चांस जिसका बन सकता है वो नीचे आप देख सकते हो कि कौन-कौन खेल सकता है, तो यहाँ पे शायद टीम मौका दे अभिषेक शर्मा को, या फिर तो फॉरनर तो मुझे लगता नहीं किसी और का चांस बन पाएगा कि ऑलमोस्ट चार स्पॉट्स यहाँ पे ऑलमोस्ट फिक्स है। यहाँ पे होल्डर, राशिद खान, केन विलियमसन और डेविड वार्नर। अब बात करते हैं यहाँ पे मुझे कल लगता है कि आरसीबी को एक चेंज जरूर करना चाहिए। वो चेंज है कि यहाँ पे एरोन फिंच को लाना चाहिए जोशुआ फिलिप की जगह, क्योंकि जोशुआ फिलिप के पास बड़े मैचेस का आई थिंक एक्सपीरियंस इतना नहीं है जितना एरोन फिंच के पास है। बहुत मतलब इंटरनेशनल लेवल का एक्सपीरियंस है। प्लस ऐसा प्लेयर आई थिंक एक, एक ही प्लेयर है जिसने टी ट्वेंटी फॉर्मेट में दो बार डेढ़ सौ से ऊपर मारे, वन सेवेंटी टू और वन फिफ्टी सिक्स इंग्लैंड के अगेंस्ट किया हुआ है। वन सेवेंटी टू इसने जिम्बाब्वे के अगेंस्ट किया था और वन फिफ्टी सिक्स इंग्लैंड के अगेंस्ट इंग्लैंड, इंग्लैंड में साउथ हैम्पटन में। तो बहुत बढ़िया प्लेयर है एरोन फिंच, और मुझे लगता है कि मौका मिलना चाहिए और शायद आपको देखने को मिल सकता है कि जोशुआ फिलिप बाहर जाएगा, एरोन फिंच अंदर आ सकता है।
बाकी बात करें देवदत्त पडिक्कल के बारे में, तो देवदत्त पडिक्कल अभी तक इसको हटाओ पार्थिव को शायद स्लैश। यहाँ पे देवदत्त पडिक्कल का अभी तक टूर्नामेंट बहुत अच्छा किया, हाईएस्ट रन गेटर है आरसीबी के लिए और काफ़ी अच्छी बैटिंग कर भी रहा है। ऑलमोस्ट हर मैच में पॉइंट दे के जा रहा है, हर मैच में अच्छी बैटिंग करके जा रहा है। एक दो या तीन मैच रहे होंगे पूरे टूर्नामेंट में जिसमें ये थोड़ा फ्लॉप रहा होगा, अदरवाइज देखा जाए तो चार से पाँच फिफ्टी लगा चुका है और बहुत अच्छी फॉर्म में है देवदत्त पडिक्कल और डेफिनेटली नियर फ्यूचर में इंडियन टीम में आपको खेलते हुए दिख सकता है। और यहाँ पे मुझे लगता है कि इसको मिस नहीं करना चाहिए कि अच्छे फॉर्म में है। बाकी यहाँ पे अगर पार्थिव पटेल को हटा लेना, क्योंकि पार्थिव पटेल को हटाना मैंने गलती शायद लिख दिया। यहाँ पे बात करें, यहाँ पे आता है यहाँ पे विराट कोहली। विराट कोहली के बारे में बात करें तो विराट कोहली कि जैसे कह रहा हूँ कि बड़ा प्लेयर है, कब ऐसे प्लेयर को छोड़ना उतना ही रिस्की होता है, भले ही कितने आउट ऑफ फॉर्म में क्यों ना, बट उतना ही छोड़ना ऐसे प्लेयर को बड़ा रिस्की होता है, क्योंकि ये इनको बस एक मोमेंट चाहिए होता है और स्टार्टिंग में वो अगर मोमेंट मिलता है तो एक बड़ी इनिंग खेल सकते हैं। जैसे कि इस पूरे टूर्नामेंट में मैंने सिर्फ एक बार विराट कोहली को छोड़ा है, वो राजस्थान के अगेंस्ट छोड़ा था और इसी मैच में इसने फिफ्टी प्लस स्कोर किया था, क्योंकि स्टार्टिंग के चार पाँच मैच बिल्कुल फ्लॉप गए थे। उस मैच में जिसमें मैंने लीव किया क्रेडिट की वजह से Dream11 में, उसमें ये चल गया था। तो यहाँ पे कई प्लेयर ऐसे होते हैं कि जो I think आप जब छोड़ते हो तभी चलते हैं, या फिर बड़े प्लेयर होते हैं तो किसी मैच में वॉर्म में आ सकते हैं। बाकी संदीप शर्मा के अगेंस्ट थोड़ा अच्छा रिकॉर्ड नहीं है विराट कोहली का, तो क्रिकेट के चक्कर में शायद आपको Virat Kohli, A B de Villiers और डेविड वार्नर में से कोई एक प्लेयर छोड़ना पड़ सकता है। वार्नर को मेरे को लगता है छोड़ने का कोई चांस बनता नहीं है। यहाँ पे डिविलियर्स को मैं इसलिए नहीं छोड़ना था क्योंकि फॉर्म में है। और दूसरी बात करें कि किसी भी पॉइंट पे आके इसको ज़्यादा बॉल लेनी चाहिए एक बड़ी इनिंग खेलने के लिए। और विराट कोहली का क्या है कि ये भी बड़ा प्लेयर है, बट आपको एक को तो सेक्रीफाइस करना पड़ेगा क्योंकि क्रिकेट का बहुत ज़्यादा इशू आने वाला है। तो यहाँ पे देखोगे तो मैं जा रहा हूँ फिर यहाँ पे डिविलियर्स को ले रहा हूँ, ले लूँगा और काफ़ी अच्छा फॉर्म है। और यहाँ पे कई बार बोलते हैं कि अफ्रीकन है, चौकर्स है, फाइनल मैचेस में फ्लॉप होता है। अगर आपने देखा हो कि 2016 में ही गुजरात लॉयंस के अगेंस्ट मैच हुआ था जिसमें इनके इक्कीस या बाईस रन पे पाँच आउट हो गए थे आरसीबी के, और अकेले दम पे डिविलियर्स ने अस्सी रन not out मार के सात विकेट मतलब तीन विकेट के विजय विन करवाया था और यहाँ पे डेढ़ सौ के आसपास टारगेट को चेस किया था। तो यह बोलने की बात है कि बड़ा प्लेयर है, चौकर है, मतलब बड़ा प्लेयर है, चौकर बोलते हैं, तो यहाँ पे शायद बड़े प्लेयर का गेम भी है। और यहाँ पे बात करें 2015 का वर्ल्ड कप भी याद हो जिसमें ये बाहर हुए थे, उसे भी डिविलियर्स ने 65 रन की इनिंग खेली थी न्यूजीलैंड के अगेंस्ट not out. तो यहाँ पे बड़े प्लेयर का गेम का प्लेयर तो है, बट कभी कभार हो जाता है। तो ठीक है, डिविलियर्स को ऐसे नहीं बोल सकते कि चौकर है तो यहाँ पे आपको कल वाले मैच में बड़े गेम में आप बाहर जाते हुए जल्दी आउट होते हुए दिख सकता है। तो यहाँ पे थोड़ा ध्यान रख के चलना है कि बड़ा प्लेयर है, ये दो कुछ भी कर सकते हैं। बाकी बात करें दो हज़ार सोलह के फाइनल में जल्दी आउट हो गया था। बाकी बात करें यहाँ पे आता है शिवम दुबे। शिवम दुबे का रोल कुछ समझ नहीं आ रहा, बस एक लास्ट में एक पिंच हिटर का रोल है, इसका बॉलिंग भी डाल नहीं रहा, तो I think इतना इंपॉर्टेंट मान बॉलिंग में रहेगा नहीं। बाकी बात करें यहाँ पे क्योंकि अगर बॉलिंग डालता तो अच्छी पिक बन सकता था बैटिंग प्लस बॉलिंग से। बाकी बात करें वॉशिंगटन सुंदर जो बहुत अच्छी बैटिंग कर रहा है जब भी मौका मिलता है, और दूसरी बात है पावर प्ले में बॉलिंग करता है और एक दो विकेट निकाल के दे सकता है और बहुत एक्यूरेट बॉल डालता है, इकोनॉमिकल बॉल डालता है, तो यहाँ पे चांस हो सकता है पावर प्ले में एक आधा विकेट लेने का वॉशिंगटन सुंदर से। चार ओवर शायद डलवा सकता है, अगर स्टार्टिंग के दो तीन ओवर अच्छे डाल तो चार ओवर पूरे कर सकता है। बाकी एक आध दो ओवर मुझे लगता है कि डाल सकता है, दो से तीन। बाकी है क्रिस मॉरिस, स्टार्टिंग के मैचेस में काफ़ी अच्छी बॉलिंग कर रहा था, विकेट भी ले रहा था, बट दो तीन मैच इसके ज़्यादा अच्छे गए नहीं। बट एक बड़ा प्लेयर है, ये भी अच्छा कर सकता है और ऐसा प्लेयर है, ऑलराउंडर है, बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों से पार्टिसिपेट कर सकता है और हमें अच्छे पॉइंट दे सकता है। सिलेक्शन रेट I think इसका पचास परसेंट से कम हो चुका है पास्ट मैचेस देख के, बट अच्छा ऑलराउंडर है, बैटिंग से भी अच्छे पॉइंट दे सकता है, प्लस बॉलिंग दोनों से चार ओवर करते हुए दिख जाएगा। बाकी यहाँ पे ईशु रुद्दाना से टीम पूरे चार ओवर करवा नहीं रही, तो इसलिए मुझे इसको लेने में थोड़ा डाउट रहता है, क्योंकि चार ओवर पूरे नहीं करेंगे तो विकेट मिलने के उतने चांस कम हो जाते हैं। प्लस बैटिंग भी इतना नीचे आती है कि कुछ बॉलें बचती नहीं, तो बैटिंग बहुत अच्छी करता है। इसने अफ्रीका में जाके अफ्रीका में वनडे में पचास से ऊपर स्कोर किया हुआ है, तो यहाँ पे बैटिंग बहुत अच्छी करना जानता है। अगर आपको नहीं पता ईशु रुद्दाना के बारे में तो बैटिंग बहुत अच्छी करता है, लंबे लंबे छक्के लगाता है, बट अभी तक टूर्नामेंट में इसने बैटिंग से कुछ खास करा नहीं। बाकी यह है शहबाज अहमद जो लास्ट मैच में खेला था, तो मुझे लगता है कि डेफिनेटली इसकी जगह किसी एक एक्स्ट्रा बैट्समैन जैसे गुरकीरत सिंह को मान को टीम ला सकती है, क्योंकि इनके पास I think पहले से ही इतने सारे बॉलिंग ऑप्शन अवेलेबल है, तो शायद टीम यहाँ पे मुझे लगता है कि यहाँ पे लाएगी गुरकीरत सिंह मान को, जो एक एक्स्ट्रा बॉल स्पिनर अवेलेबल होगा, वो बैट्समैन अवेलेबल हो जाएगा। बाकी यहाँ बात करें लास्ट मैच में दो विकेट लेके भी जा रहा है शहबाज अहमद। बाकी यहाँ पे बात करें आते हैं मोहम्मद सिराज और नवदीप सैनी में से कोई एक खेल सकता है, तो मुझे लगता है शायद नवदीप सैनी का कुछ इंजरी का कंसर्न बोल रहे थे, तो इसके बारे में कुछ अपडेट मिलती है तो मैं डेफिनेटली आपको बता दूंगा। जो भी खेलेगा तीन से चार ओवर करेगा, बट यहाँ पे आके सिराज पिटाई बहुत खा लेता है कभी कभार। बाकी सेम बताया जहाँ पे नवदीप सैनी की तो थोड़ा अच्छा बॉलर है, अच्छी बॉलिंग कर सकता है, डेथ में बॉलिंग कर लेता है। बाकी युजवेंद्र चहल आरसीबी का संकट मोचन बॉलर है, जब भी बॉलिंग का मौका मिलता है और विकेट निकाल के देता है इधर, इसलिए मैं इसको मिस करने वाला हूँ नहीं। और बेंच में आपको डेफिनेटली ये प्लेयर देखने को मिल सकते हैं जो नीचे दिए हैं। तो क्रेडिट को सब कुछ देखते हुए मैंने एक टीम बनाई जिसमें मैंने ए बी डिविलियर्स के साथ गया हूँ यहाँ पे, और बेस्ट तो खेलेगा नहीं तो चांस कम है क्योंकि वृद्धिमान शाह अच्छा कर ही रहा है, तो पार्थिव पटेल तो अभी तक टूर्नामेंट में खेला नहीं। रिद्धिमान शाह के साथ जाऊंगा कम क्रेडिट में, प्लस विकेट कीपिंग भी कर रहा है, कैचिंग स्टंपिंग के पॉइंट भी देगा और विकेट कीपिंग भी कर रहा है और कैचिंग और बैटिंग बहुत अच्छी कर रहा है, तो ओपन भी कर रहा है, तो सारे पॉइंट्स है लेने के लिए। बाकी जोशुआ फिलिप की जगह मुझे लगता है कि यहाँ पे फिंच आएगा, अगर फिंच आएगा डेफिनेटली मैं इसकी जगह फिंच ले लूँगा। फिलहाल अभी देखते हैं कि जोशुआ फिलिप के साथ जाते हैं। और बाकी बात करें यहाँ पे विराट कोहली को, मैंने जैसे बोला है कि आपको विराट कोहली, डेविड वार्नर या आपको डिविलियर्स में से एक मिस करना पड़ेगा, तो मैं यहाँ पे संदीप शर्मा और विराट कोहली के रिकॉर्ड को देखते हुए विराट कोहली को ड्रॉप कर रहा हूँ। ह्यूज ह्यूज रिस्क, क्योंकि बहुत बड़ा रिस्क है इसको ड्रॉप करना, क्योंकि ऐसा प्लेयर स्टार्टिंग से लेकर एंड तक खेलेगा तो गेम चेंज करके दे सकता है। बाकी बात करें यहाँ पे आता है डेविड वार्नर। डेविड वार्नर को मैं लेने वाला हूँ क्योंकि फॉर्म में और काफ़ी अच्छा प्लेयर भी, और ऑसीज है, मैंने देखा है ऑसीज ऑस्ट्रेलिया के प्लेयर क्रूशियल मैचेस जो बड़े मैचेस होते हैं उसमें अच्छा खेलते हैं। बाकी Devdutt Padikkal highest run getter अभी तक बेंगलोर के लिए इसके साथ जा रहा हूँ। बाकी केन विलियमसन मैं बोल सकता हूँ कि इसके पे लोगों का बहुत कम ध्यान है, बीस परसेंट सिलेक्शन है। अगर बाई चांस जल्दी अगर विराट डेविड वार्नर निकलता है तो एक प्लेयर जो बचता है जो मिडिल ऑर्डर में संभाल सकता है वो है केन विलियमसन और मनीष पांडे। तो यहाँ पे ध्यान रख के चलना, केन विलियमसन आपके लिए रहेगा Grand league के लिए सुपर पिक।
बाकी यहाँ पे मनीष पांडे मैं बोल ही रहा हूँ कि इसने बड़े मैचेस का प्लेयर है और काफ़ी अच्छी बैटिंग करता है और काफ़ी अच्छा प्लेयर भी है और कंसिस्टेंट प्लेयर है। काफ़ी ऐसा नहीं है कि रेगुलर मैचेस में फेल होता है और एक आधी मैच में फेल होता है, बाकी काफ़ी अच्छी बैटिंग कर लेता है। और यहाँ पे एरोन फिंच भी लगता है कि बनेगा चांस, अगर खेलेगा तो डेफिनेटली इसको लेने वाला हूँ। बाकी नीचे वाले ऐसे प्लेयर हैं कि टॉप ऑर्डर जब फ्लॉप होगा तो यहाँ पे चांस रहेंगे। Grand league type player है, स्मॉल लीग में कोई लेने लायक नहीं क्योंकि बैटिंग का इनका कोई ऑर्डर फिक्स नहीं है, तो यहाँ पे उतने ही रिस्की आते हैं स्मॉल लीग में। समाज एक हिटर का रोल प्ले करेगा, लंबे लंबे छक्के लगा सकता है, प्लस एक आधा ओवर कर सकता है। बाकी प्रियम गर्ग का बोल सकता है कि फिफ्टी लगाई है पूरे टूर्नामेंट, अभी तक अभी तक टूर्नामेंट को इतना अच्छा गया नहीं है। बाकी क्रिस मॉरिस के साथ गया हूँ मैं, यहाँ पे जेसन होल्डर को लेके गया हूँ। और वॉशिंगटन सुंदर को मैं जरूर बोलूँगा Grand league में ट्राई करना, क्योंकि बहुत अच्छी बैटिंग कर लेता है जब भी मौका मिलता है। और दूसरी बात यह है पावर प्ले में बहुत अच्छी बॉलिंग करता है, विकेट लेने के चांस बढ़ जाते हैं पावर प्ले में इसकी बॉलिंग में, कि डेविड वार्नर लेफ्ट हैंडेड है, लेफ्ट हैंडेड को एक ऑफ स्पिनर बॉल डाले तो एक विकेट लेने की सिचुएशन क्रिएट जरूर होती है। बाकी बात करें यहाँ पे आता है शिवम दुबे, तो स्मॉल लीग के लिए तो मेरी पिक रहेगा नहीं क्योंकि टीम से बॉलिंग नहीं कराती, अगर बॉलिंग कराती तो अच्छी पिक बन सकता था। बाकी यहाँ पे नीचे बनता नहीं है कोई चांस, शंकर खेलता तो सोचेंगे इसके बारे में। शहबाज अहमद का मुझे लगता है कि शायद कल मौका ना बन पाए। बाकी यहाँ पे बात करता हूँ राशिद खान को सिर्फ क्रेडिट के इशू के से मुझे मिस करना पड़ रहा है, नहीं तो आप ऐसा कर सकते हो यहाँ पे चहल की जगह राशिद खान ले सकते हो, फिर आप तब भी, भी फिलिपे को ले पाओगे। तो यहाँ पे आपके पास एक ऑप्शन रहेगा, राशिद वर्सेस चहल में से एक को मिस करना हो तो आप किसको करोगे तो वो आपको देखना है। बाकी मैं सिराज को इसलिए नहीं लेता, मुझे भरोसा नहीं है इस पर, ठीक प्लेयर है, कभी कभार एक आधे मैच में चल जाता है, बट एक regular wicket taker regular performer नहीं है। बाकी यहाँ पे नीचे नज़र नहीं आता मुझे कोई चांस बन पाएगा। बाकी यहाँ पे है टी नटराजन, टी नटराजन के साथ मैं इसलिए जा रहा हूँ क्योंकि मुझे चार ओवर डालेगा प्लस डेथ में बॉलिंग करेगा और मुझे एक्सपेक्ट है एक आधा विकेट ला के देगा क्योंकि यॉर्कर वगैरह बहुत अच्छी डालता है। बाकी संदीप शर्मा तो बहुत अच्छी फॉर्म में चल ही रहा, ऑलमोस्ट हर अपोनेंट की टीम में मिल भी जाएगा और कम क्रेडिट में अवेलेबल भी है। बाकी उड्डाना किसी एक रीज़न की वजह से मैं टीम में नहीं ले रहा, वो है कि पूरे चार ओवर नहीं करा रहा। अगर चार ओवर कराते और हंड्रेड परसेंट टीम में लेता, ये बैटिंग भी करना जानता और अच्छे खासे स्लोअर वन डालता ये। बाकी यहाँ नदीम वगैरह GL पिक, तो मैंने सब देखते हुए यहाँ पे स्मॉल लीग की एक टीम बनाई है। मेरे पास दो प्लेयर मिस हो रहे हैं बड़े बड़े, वो है विराट कोहली और यहाँ पे है राशिद खान। आधा क्रेडिट अवेलेबल है, आप ये भी कर सकते हो, या तो आप डिविलियर्स को ड्रॉप कर सकते हो, बट इस सब चीज़ें आपको देखनी पड़ेंगी। बाकी मैंने यहाँ से आरसीबी के दो बॉलर लिए, बाकी यहाँ पे वॉशिंगटन सुंदर बॉल डालेगा, कुछ ओवर नवदीप सैनी खेलेगा तो वो डालेगा, नहीं तो सिराज डालेगा, तो थोड़े बॉलिंग ओवर डिस्ट्रीब्यूट हो सकते हैं आपस में बॉलर में जो भी खेलेगा। शहबाज अहमद खेलेगा तो वो है। बाकी इधर से मैंने ऑलमोस्ट तीन बॉलर ले लिए हैं और चौथा है राशिद खान आ जाता तो मज़ा आ जाता और पांचवा बॉलर बता सके तो वो रहेगा आपके लिए नदीम रहने वाला है। तो कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें तो कैप्टन मेरा रहने वाला है वार्नर, वाइस कैप्टन रहने वाला है मेरा ए बी। आपके पास ऑप्शन है वाइस कैप्टन का सबसे बढ़िया पार्टिकल, और आप अब तो लास्ट कुछ मैचेस में रिद्धिमान शाह अच्छा कर रहा है, इसको टीम इसको बना के आएगी, बट मैं नहीं करूँगा। मेरे लिए स्मॉल लीग में तीन ही अच्छे ऑप्शन रहेंगे यहाँ पे, एक दो तीन वाइस कैप्टन के लिए। विराट कोहली खेलता है तो वो अगर लेते हो तो उसको मतलब खेलने के बाद नहीं कर रहा, मतलब टीम में लेते हो तो कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए सबसे बेस्ट चॉइस बन सकता है वार्नर के साथ साथ। तो यहाँ पे कुछ चेंजेस है, बाकी राशिद खान मैं मिस कर रहा हूँ यहाँ पे टीम में। तो ये टेम्परेरी टीम है, बाकी Grand league की टीम दिखाता हूँ। यहाँ पे मैंने Grand league की टीम क्या सोचे क्रिएट करी, यहाँ पे मैंने एबी को मिस करा है क्योंकि 2016 का अगर 2016 के फाइनल की तरह अगर एबी जल्दी निकल जाता तो एक चांस बन सकता है। यहाँ पे मैंने इसको लिया जोशुआ फिलिप को, यहाँ पे मैंने ये रखा है, डेविड वार्नर को लिया, पांडे को मिस किया क्योंकि मुझे विलियमसन अगर एक दो विकेट जल्दी गिरते तो एक विलियमसन अच्छी इनिंग खेल सकता है, और ऐसे ही इसमें कैपेबिलिटी और बड़ा प्लेयर है, बड़ा नाम है, फैफ फोर का पार्ट है। तो यहाँ पे बाकी मैंने विराट को ऐड करा है, पार्टिकल को ऐड करा है। यहाँ पे मैंने लिया जेसन होल्डर को, मिस किसको करा है मैंने, या तो आप ऐसा कर सकते हो, एक चांस कर सकते हो यहाँ पे पार्टिकल को मिस करोगे तो यहाँ पे आएगा जेस क्रिस मॉरिस, क्रिस मॉरिस को के बाद उड्डाना को हटा के आप ले सकते हो यहाँ पे वॉशिंगटन सुंदर को ट्राई कर सकते हो। तो कुछ चेंजेस आप ट्राई कर सकते हो। और यहाँ पे देखोगे तो मैंने कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी किसको दी, यहाँ पे मैंने होल्डर लिया है, ये लिया है, सुंदर लिया है, ये लिया है, ये लिया है। और आप चाहो तो एक प्लेयर ऐसा भी कर सकते हो, यहाँ पे वापस हटा के सुंदर की जगह नटराजन को ले सकते हो। तीन बॉलर यहाँ के अगर फेवर बना रहे हो यहाँ पे सनराइजर्स हैदराबाद को। कैप्टन मैंने किया यहाँ पे राशिद को क्योंकि प्रेशर मैच है, स्पिनर्स मुझे लगता है कि मिडल ऑर्डर में विकेट ले सकते हैं। सेम मैंने इधर से आरसीबी से किया, युजवेंद्र चहल जो विकेट टेक कर रहा है आरसीबी के लिए। तो कुछ आपको एक फेवर करके टीम बनाना पड़ेगा। यहाँ पे मैंने आरसीबी को सोच के बनाया कि आरसीबी जीतेगी, ओ आरसीबी नहीं सनराइजर्स जीतेगी, तो इसको मैंने थोड़ा फेवर करके टीम बनाया, उसके प्लेयर ज़्यादा लिए हैं और उसके प्लेयर को कैप्टन करा है। बाकी मैंने अगर आपको लगता है आरसीबी जीतेगी, आप आरसीबी के ज़्यादा प्लेयर कंसिडर कर सकते हो। वार्नर को आप ऐसा भी कर सकते हो, एक टीम में क्या कर सकते हो, एक टीम में तो आप ये टीम चलो क्रिएट कर लिया आपने, बाकी एक टीम में क्या कर सकते हो आप ज़्यादा ज़्यादा वार्नर को ड्रॉप करो, डिविलियर्स को लो। इस केस में क्या करना पड़ेगा आपको, डिविलियर्स को यहाँ पे मैंने नटराजन को हटाओ, संदीप शर्मा को हटाओ, यहाँ पे आप क्या कर सकते हो वार्नर को लो, वार्नर को हटाओ, इसको लो, और आप क्या कर सकते हो पांडे ले लो। तो आप ये भी टीम क्रिएट कर सकते हो, एक अच्छा ऑप्शन आपके लिए रह सकता है। तो यहाँ पे थोड़ा आपने बनाया है कि फिफ्टी फिफ्टी मैच देखने को मिल सकता है। यहाँ पे आपने इनके भी प्लेयर अच्छे खासे लिए हैं, इनका भी आपने ऑलमोस्ट मिडिल ऑर्डर कंसिडर करा है और एक ऑलराउंडर लिया, एक बॉलर लिया है। कैप्टन से वाइट कैप्टन से आप डिविलियर्स को दे सकते हो, विराट कोहली को दे सकते हो, तो आप ये टीम भी ट्राई कर सकते हो। यह है थोड़ी आरसीबी को फेवर करते हुए, तो आपको थोड़ा ऐसे सोच के चलना है कि कौन सी टीम को फेवर करना है। और जो टीम और यहाँ पे जो प्रेशर प्रेशर मैच है, तो मैं सोचता हूँ कि टीम जो सेकंड बैटिंग करेगी थोड़ा ड्यू का एडवांटेज रहेगा, बट फिर भी एक चेस का थोड़ा प्रेशर रहेगा। तो I think मैंने पूरी वीडियो में हर चीज़ बताने की कोशिश करी है ताकि आप एक अच्छी रैंक ला पाओ स्मॉल लीग और Grand league. तो वीडियो अच्छी लगी हो तो दिल से बनाइए तो लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, सब्सक्राइब का रेड बटन नीचे दिखाई दे रहा होगा उसको दबाना और घंटी दबाना ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन और मैसेज आपको सबसे पहले आए जब भी वीडियो अपलोड करूँ। दोस्तों और फ्रेंड के साथ जरूर शेयर कर सकते हो और कमेंट में कोई भी क्वेश्चन पूछोगे मैं सबका रिप्लाई जरूर दूंगा जब भी मैं रीड करूँगा। और टेलीग्राम चैनल कैसे ज्वाइन करना है, वीडियो के नीचे जहाँ कमेंट करते हो वहाँ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, सबसे ऊपर ब्लू कलर का होगा। जैसे आप हमारे टेलीग्राम चैनल के लिंक पे क्लिक करोगे टेलीग्राम चैनल ओपन हो जाएगा। Then Telegram channel को ज्वाइन कर लेना, Grand league में rank 1 की फोटो लगी होगी। तो ध्यान रखना टेलीग्राम पे Dream11Doctor नाम से बहुत सारे फेक चैनल्स अवेलेबल है, तो आपके लिंक के थ्रू ही जुड़ना है। तो वीडियो के नीचे कमेंट या डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। तो पहला पॉइंट कवर कर दिया, फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। जय हिंद दोस्तों, बाय बाय।